आप सबको मेरा नमस्ते। आ, ये ये सेशन में मैं आपको आ, दो रेसिपीज़ सिखाऊंगी। एक्चुअली तीन रेसिपी के ट्यूटोरियल है। छः महीने के बच्चे को आप कैसे खाना चालू करेंगे, क्या खाना चालू करेंगे, कैसा बनाना चाहिए, क्या क्या आप यूज़ कर सकते हो, क्या क्या इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये है छः महीने की वेजिटेरियन रेसिपीज़ है। दूसरा एक ट्यूटोरियल है छः महीने की रेसिपीज़ के नॉन वेज रेसिपीज़ के ट्यूटोरियल है। और तीसरा जो है वो है पाउडर रेसिपीज़। तो ये जो पाउडर रेसिपीज़ है बहुत ही महत्वपूर्ण की ये जो रेसिपीज़ जो हमारी जो न्यूट्रिशनिस्ट है दीपाली फरगड़े उसने तैयार की है। तो ये हम लोगों ने देखा फील्ड में कि जैसे ही मदर ये पाउडर रेसिपीज़ घर में बनाने लगी और वो बच्चे के खाने में इस्तेमाल करने लगी तो बच्चों का वज़न बहुत ही अच्छी तरह वो बढ़ने लगा था। तो इसीलिए हम लोग ये रेसिपीज़ आपको डेफिनेटली घर पे ट्राई करनी है। आप अपने खाने में भी डाल सकते हैं, आपके बच्चे के खाने में भी डाल सकते हैं, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट ये छः महीने के बच्चे को कैसे वो रेसिपीज़ पाउडर बना के बच्चे के खाने में डालने हैं, ठीक है। और दूसरा जो नॉनवेज रेसिपीज़ हो छः महीने की, तो बहुत सारे ऐसे मिथ्या होती है कि छः महीने के बच्चे को हम नॉनवेज नहीं दे सकते, पचन नहीं होगा, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, जुलाब होगा, उल्टी होगा, ये सब गलत फहमियाँ है, ठीक है। तो आपको गलत फहमी में नहीं रहना है। देखिए आपने कि हम लोगों ने कैसे वो अंडे का ये बनाया हुआ है, नो प्योरी बनाई है, अंडे की प्योरी बनाई है, मटन की प्योरी बनाई है। तो आप देखिए चिकन की है, तो आप देखिए कि कैसे वो प्योरी बना के हम लोग बच्चों को खिलाते हैं। आपको ध्यान में रखना है कि पहला जो खाना चालू करेंगे वो आ, कोई भी एक फूड ग्रुप से होगा और फिर उसमें आपको फूड ग्रुप सब ऐड करने हैं, ओके। तो आपको छः महीने तक सिर्फ एक फूड ग्रुप नहीं देना है। आ, हर रोज़ जैसे पहले चार दिन के बाद, पहले तीन दिन के बाद चौथे दिन पे आपको एक दूसरा फूड ग्रुप ऐड करना है। वो जो खाद्य का जूत है वो उसको आपको उसमें ऐड करना है, एडिशन एडिशन करना है, ठीक है। तो आपको वो ध्यान में रखना है कि लगभग तीन हफ्ते में आपके सारे छः सात जो भी फूड ग्रुप है, you know तीन चार हफ्ते में वो सारे लगभग ऑफ कोर्स पहले एक ब्रेस्ट फीडिंग तो है ही, स्तनपान तो है ही, लेकिन जो सारे अलग अलग जो अलग सात तरह के खाद्य पदार्थ हैं वो आपको तीन से चार हफ्ते में सारे खाद्य पदार्थ दिन में होने चाहिए, ठीक है। ये नॉन वेज बच्चे के लिए, अगर वेजिटेरियन बच्चा है तो एटलीस्ट मिनिमम छः तो होने ही चाहिए। तो ये आपको आ, ये तीनों जो रेसिपीज़ के ट्यूटोरियल है आपको बहुत ही पसंद में आएंगे।
छह महीने के शिशुओं के लिए शाकाहारी खाना बनाने के तरीकों के इस स्पोकन ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। इस ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे शिशु को पूरक आहार देने की शुरुआत और शाकाहारी खाना बनाने के तरीके, जैसे कि लोबिया की प्यूरी बनाने का तरीका, कद्दू की प्यूरी, रागी का दलिया, ज्वार का दलिया और पालक के पत्तों की प्यूरी। आइए शुरू करते हैं। पर यह याद रखें कि पहले छः महीने तक शिशु को सिर्फ स्तनपान कराएँ। छः महीने पूरे होने पर शिशु के लिए माँ का दूध काफ़ी नहीं होता, इसीलिए स्तनपान के साथ-साथ शिशु को घर पर पकाया हुआ खाना भी दें। इस खाने को पूरक आहार कहते हैं। जब शिशु को पूरक आहार देना शुरू करें तो एक-एक करके शुरू कीजिए। इससे ये पता लगेगा कि शिशु को उस खाने से कोई एलर्जी है या नहीं। जब शिशु उस खाने को आराम से खाने लगे तो अलग-अलग चीज़ों से मिलाकर बनाया हुआ खाना उसे खिलाएं। शुरुआत में एक बड़ा चम्मच दिन में दो बार दें, फिर धीरे-धीरे चार बड़े चम्मच दिन में दो बार दें। इसके अलावा शिशु का खाना बनाते हुए हमेशा मौसम के हिसाब से आपके इलाके में मिलने वाली चीज़ों का इस्तेमाल करें। शिशु के खाने में नमक या शहद ना डालें जब तक कि वो एक साल की ना हो, और चीनी और गुड़ भी ना डालें जब तक वो दो साल की ना हो। छह महीने पूरे होने पर शिशु को पूरक आहार से 200 कैलोरी की ऊर्जा चाहिए होती है। शिशु को अच्छे से पकाकर प्यूरी किया हुआ खाना ही दें। तो आइए शुरू करते हैं। ये याद रखें कि बताए जाने वाले खाना बनाने के तरीकों में या तो माँ का दूध या फिर नारियल का दूध या फिर उबाल कर ठंडा किया हुआ पानी इस्तेमाल करें। तो पहला है प्यूरी किया हुआ लोबिया। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए लोबिया। पहले लोबिया को 9 से 12 घंटों के लिए भिगो लें, फिर एक छलनी में डालें और अच्छे से पानी में धोएं। सारा पानी निकल जाने दें। फिर लोबिया को एक साफ सूती कपड़े में बांधें और अंकुरित होने के लिए अलग से रख दें। इस प्रक्रिया को अंकुरण कहते हैं। अंकुरित होने पर इन्हें एक स्टील के बर्तन में रखें। एक से दो घंटों के लिए भिगोएं। फिर हल्के से अपनी उंगलियों के बीच रगड़कर उनका बाहरी छिलका निकालें। बाहरी छिलका अलग करके लोबिया को एक स्टील के बर्तन में रखें। फिर लोबिया के ऊपर तक पानी भरें।
इस स्टील के बर्तन को प्रेशर कुकर में रखें और कुकर की चार से पाँच सीटियाँ बजने दें। फिर आँच पर से उतार कर ठंडा होने दें। अब कुछ लोबिया के अगर बाहरी छिलके हों तो वे भी निकाल दें। फिर उबली हुई लोबिया को मिक्सी या सिलबट्टे पर डालकर पीस लें। थोड़ा सा उबला हुआ पानी डालें या फिर प्रेशर कुकर का बचा हुआ पानी डालें। लोबिया की प्यूरी तैयार है। इस प्यूरी में ये सभी भरपूर हैं: प्रोटीन, फास्फोरस, आयरन, जिंक और मैग्नीशियम। ऐसी प्यूरी बनाने के लिए आपके इलाके में मिलने वाली आम चीज़ों का इस्तेमाल करें, जैसे मोठ, काला चना, पीली मटर, लाल मसूर, हरी मटर, राजमा, सफ़ेद चना और कुलिथ वगैरह। दूसरा सीखेंगे कद्दू की प्यूरी बनाना। इसे बनाने के लिए चाहिए 250 ग्राम पीला कद्दू। प्यूरी को बनाने के लिए कद्दू को धोकर साफ करें, बीजों को निकाल दें और छोटा-छोटा काट लें। फिर 15 मिनट तक उसे भाप लगवाएँ। आँच से उतारें और ठंडा होने दें। फिर मिक्सी या सिलबट्टे पे डालकर प्यूरी बना लें। कद्दू की प्यूरी तैयार है। कद्दू की puree vitamin A, folate, choline, potassium और सल्फर से भरपूर है। कद्दू ना हो तो बाकी की सब्जियाँ इस्तेमाल करें, जैसे हरा कद्दू और सफ़ेद कद्दू वगैरह। तीसरा है रागी का दलिया बनाने का तरीका। इसके लिए चाहिए रागी का पाउडर। याद रखें, रागी का पाउडर और रागी का आटा अलग-अलग चीज़ें हैं। यहाँ पर हमें चाहिए रागी का पाउडर, तो इसीलिए हम पहले सीखेंगे रागी का पाउडर बनाने का तरीका। सबसे पहले रागी को 9 से 12 घंटों तक भिगो लें। फिर एक छलनी में डालकर पानी से अच्छे से धो लें। जब सारा पानी निकल जाए तो एक साफ सूती कपड़े में बांध लें और अंकुरित होने रख दें। इस प्रक्रिया को अंकुरण कहते हैं। अंकुरित होने के बाद रागी को धूप में एक से दो दिन तक सुखा लें। फिर धीमी आंच पर 10 से 12 मिनट तक भून लें। याद रखें, भूनते हुए लगातार हिलाना जरूरी है। इस तरह भूनने से खाने का फाइटिक एसिड कम हो जाता है। अब भुने हुए रागी को मिक्सर में या सिलबट्टे पर पीसकर पाउडर बना लें। इसे एक हफ्ते तक इस्तेमाल के लिए डब्बे में कसकर बंद कर लें और सूखी ठंडी जगह पर रखें।
अब रागी का दलिया बनाने के लिए इस रागी पाउडर का एक बड़ा चम्मच ले लें और उबाल कर ठंडा किया हुआ पानी या फिर पहले बताई गई चीजें डाल लें। फिर अच्छे से मिलाएँ ताकि गांठें ना पड़ें। इस मिश्रण को धीमी आंच पर सात से दस मिनट तक पकाएँ। पकाते हुए अगर जरूरत पड़े तो थोड़ा सा पानी मिलाएँ। इससे दलिए का गाढ़ापन कम हो जाएगा। याद रखें, दलिया ना ज्यादा गाढ़ा और ना ही पतला होना चाहिए। अब रागी का दलिया तैयार है। रागी के दलिए से ये सब पोषण मिलता है, जैसे प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन, पोटेशियम और सल्फर। चौथा है ज्वार का दलिया। इसे बनाने के लिए चाहिए दो बड़े चम्मच ज्वार का पाउडर। पाउडर बनाने के लिए ज्वार को सात से आठ घंटे पानी में भिगो लें। फिर उसे छलनी में डालकर अच्छे से पानी से धोएँ। जब सारा पानी निकल जाए तो ज्वार को एक सूखे साफ कपड़े में डालकर बांध लें। फिर उसे अंकुरित होने के लिए रख दें। ज्वार अंकुरित होने के बाद उसे धूप में एक से दो दिन तक रखें। फिर धीमी आंच पर 10 से 12 मिनट तक भूनें और फिर पीसकर पाउडर बना लें। इसे एक हफ्ते तक इस्तेमाल के लिए डब्बे में कसकर बंद कर लें और सूखी ठंडी जगह पर रखें। शिशु का खाना बनाते समय दो बड़े चम्मच ज्वार का पाउडर एक बर्तन में ले लें और इसमें चार से पाँच चम्मच उबाल कर ठंडा किया हुआ पानी डालें या फिर पहले बताई गई चीजें मिलाएं। अच्छे से मिलाएं ताकि गांठें ना पड़ें और इस मिश्रण को धीमी आंच पर चार से छह मिनट तक पकाएं। अब ज्वार का दलिया तैयार है। ज्वार के दलिए में ये सब भरपूर होता है: protein, phosphorus, potassium, magnesium, selenium, sulphur और आयरन। पांचवा हम सीखेंगे पालक के पत्तों की प्यूरी बनाना। पालक के पत्तों की प्यूरी बनाने के लिए चाहिए दो कप धोकर डंडी काटे हुए पालक के पत्ते और एक चम्मच घी। पहले बर्तन में एक चम्मच घी डालकर उसे गरम करें। उस बर्तन में पालक के पत्ते डाल लें और पाँच से सात मिनट तक धीमी आंच पर पकाएं। अब इन पकाए हुए पत्तों को एक प्लेट में रख लें और मिक्सी या सिलबट्टे पर डालकर इन पत्तों का प्यूरी बना लें। पालक के पत्तों की प्यूरी तैयार है। पालक के पत्तों में ये सब भरपूर होता है: vitamin A, folate, vitamin C, iron, magnesium और कैल्शियम।
ऐसी और प्यूरी बनाने के लिए अपने इलाके में मिलने वाले पत्तेदार सब्जियां इस्तेमाल करें, जैसे लाल माठ के पत्ते, सहजन के पत्ते, मूली के पत्ते, मेथी या फिर सरसों के पत्ते। यह स्पोकन ट्यूटोरियल यहीं समाप्त होता है। आईआईटी बॉम्बे से मैं बेला टोनी आपसे विदा लेती हूँ। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद। छह महीने के शिशुओं के लिए मांसाहारी खाना बनाने के तरीकों के स्पोकन ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। इस ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे शिशुओं के लिए मांसाहारी पूरक आहार शुरू करवाना क्यों ज़रूरी है और कुछ तरीके मांसाहारी पूरक आहार बनाने के, जैसे कि घोटा हुआ अंडा, कच्चे केले और घोटी हुई मछली का दलिया और मुर्गी और गाजर का दलिया। आइए शुरू करते हैं। हमेशा याद रखें, जैसे ही शिशु छह महीने का होता है तो उसके पोषक तत्वों की ज़रूरत काफ़ी बढ़ जाती है। उसे पूरक आहार से 200 कैलोरीज के ऊर्जा की ज़रूरत होती है। इसीलिए स्तनपान के साथ-साथ पूरक आहार भी शुरू करना चाहिए। जैसे-जैसे शिशु की उम्र बढ़ेगी, खाने की मात्रा और उसका गाढ़ापन भी बदलते रहना चाहिए। ध्यान दें कि शिशु को खाना खिलाते वक्त खाने को कप या चम्मच से ही मापें। ये इसी श्रृंखला के एक अन्य ट्यूटोरियल में बताया गया है। जब शिशु छह महीने पूरे कर ले तो शुरुआत दिन में दो बार एक बड़े चम्मच से करें, फिर धीरे-धीरे इसे बढ़ाकर दिन में दो बार चार बड़े चम्मच करें और अच्छे से पकाकर घोटा हुआ खाना ही दें। अब हम देखेंगे कि शिशुओं के लिए मांसाहारी खाना क्यों ज़रूरी है। हर तरह का मांसाहारी खाना चर्बी, प्रोटीन और सूक्ष्म पोषक तत्व से भरपूर होता है। ये पोषक तत्व शिशु के शरीर और बुद्धि के विकास के लिए ज़रूरी हैं। ये सब खाना शिशु के लिए सुझाया जाता है, जैसे पिंजरे में ना पाली हुई मुर्गी, अंडा, मांस और हर तरह की मछली, सिर्फ कस्तूरा को छोड़कर, जिसे शिशु के एक साल की उम्र के बाद ही दे सकते हैं। शिशु को मांसाहारी खाना खिलाने से पहले बताई गई बातों का ध्यान रखें। शिशु को फैक्ट्री में तैयार किया हुआ खाना या कच्चा खाना ना दें। खाने को अच्छे से पकाएं। और सबसे ज़रूरी है, शिशु का खाना माइक्रोवेव ओवन में ना पकाएं।
अब तक हमने बात की छह महीने के शिशु की ज़रूरत और मांसाहारी पूरक खाना क्यों ज़रूरी है। अब हम देखेंगे कि मांसाहारी पूरक खाना कैसे बनाएँ। आइए शुरू करते हैं। पहला, घोटा हुआ अंडा बनाने का तरीका। घोटा हुआ अंडा बनाने के लिए हमें चाहिए एक अंडा और आधा चम्मच घी या मक्खन। इसे बनाने के लिए एक बर्तन में अंडा डालकर उसे अच्छे से फेंटें। फिर स्टील के बर्तन में घी गरम करें और फेंटा हुआ अंडा उसमें डालकर धीमी आंच पर हिलाएं। बीच-बीच में आंच पर से उतार लें, क्योंकि लगातार पकाने से घोटा हुआ अंडा जल जाएगा। पकाते हुए लगातार हिलाएं जब तक वह गाढ़ा ना हो जाए। अब आंच को बंद कर दें। घोटा हुआ अंडा पककर तैयार है। इसे ठंडा होने दें और फिर शिशु को खिलाएं। दूसरा है घोटी हुई मछली बनाने का तरीका। इसे बनाने के लिए चाहिए आपके इलाके में आमतौर पर पाई जाने वाली मछली, जैसे काला पापलेट, बम्बील, सफेद पापलेट या कलमरी। उसके दो टुकड़े ले लें। साफ करी हुई मछली के दो टुकड़ों को एक स्टील के बर्तन में ले लें और उसमें मछली के ऊपर तक पानी भर लें। अब ये स्टील का बर्तन एक प्रेशर कुकर में रखें और तीन से चार सीटियां देकर पकाएं। मछली को थोड़ी देर ठंडा करें और फिर एक प्लेट पर निकाल लें। अब ध्यान से उसमें से कांटे निकालें। शिशु को मछली देने से पहले उसके कांटे निकालना बहुत जरूरी है, नहीं तो शिशु का दम घुट सकता है। अब एक मिक्सी में इस उबली हुई मछली को डालकर घोट लें और फिर शिशु को खिलाएं। तीसरा है कच्चा केला और मछली का दलिया। इसे बनाने के लिए चाहिए दो बड़े चम्मच कच्चे केले का पाउडर और बम्बिल या आपके इलाके में पाए जाने वाली मछली के चार छोटे टुकड़े। पहले कच्चे केले का पाउडर बनाएंगे। अपने इलाके में मिलने वाले किसी भी किस्म के दो कच्चे केले ले लें। उसका छिलका उतारकर पतला पतला काट लें और एक से दो दिन तक छांव में सुखाएं जब तक वे खस्ता ना हो जाएं। फिर सुखाए हुए कच्चे केले के टुकड़ों को मिक्सी में डालकर पाउडर बना लें। अब इसे छानकर बीज निकाल दें। कच्चे केले का पाउडर तैयार है। अब जैसा पहले बताया गया है उसी तरह मछली को घोट लें।
फिर एक बर्तन में दो बड़े चम्मच कच्चे केले का पाउडर ले लें। उसमें तीन चम्मच पानी डालकर अच्छे से मिला लें ताकि गांठें ना रहें। ज़रूरत हो तो ज़्यादा पानी डालें। फिर इस मिश्रण को धीमी आँच पर पाँच से सात मिनट तक पकाएँ। उसके बाद पकाकर घोटी हुई मछली को इसमें मिला लें। धीमी आँच पर लगातार हिलाते हुए चार से पाँच मिनट तक पकाएँ। कच्चे केले और मछली का दलिया तैयार है। इसे ठंडा करें और फिर शिशु को खिलाएँ। चौथा है मुर्गी का घोटा हुआ कलेजा। इसे बनाने के लिए चाहिए एक मुर्गी का कलेजा। शुरू करते हैं। मुर्गी के धुले हुए कलेजे को एक स्टील के बर्तन में ले लें और उसके ऊपर तक पानी डालें। अब इस स्टील के बर्तन को प्रेशर कुकर में रख दें और तीन से चार सीटियाँ दिलवाएँ। जब वो ठंडा हो जाए तो एक प्लेट पर निकालें। अब उबाले हुए कलेजे को मिक्सी में घोट लें और शिशु को खिलाएँ। पांचवा है मुर्गी और गाजर का दलिया। इसे बनाने के लिए चाहिए मुर्गी का सीना या फिर हड्डी निकाली हुई मुर्गी और एक गाजर। पहले धुले हुए मुर्गी के टुकड़ों को एक स्टील के बर्तन में ले लें और उसके ऊपर तक पानी डालें। अब ये बर्तन प्रेशर कुकर में रखें और तीन से चार सीटियाँ दिलवाएँ। थोड़ी देर ठंडा करें और मुर्गी के टुकड़ों को एक प्लेट पर निकालकर ठंडा करें। अब गाजर को 10 मिनट तक भाप में पकाएँ और फिर ठंडा करें। एक मिक्सी में उबले हुए मुर्गी के टुकड़े और भाप में पकाए हुए गाजर दोनों को घोट लें। अब बताए गए तरीकों के पोषक तत्वों की बात करेंगे। ध्यान रहे कि इनमें ये सभी भरपूर हैं। प्रोटीन, डीएचए, ईपीए जो कि ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स हैं और choline, vitamin A, vitamin D, vitamin B three, vitamin B six, folate, vitamin B twelve, zinc, magnesium, iron, phosphorus, copper और सेलेनियम।
ये सभी पोषक तत्व मांसाहारी खाने से आसानी से मिल सकते हैं। ये सब शिशु के बढ़ने में, उसके विकास और उसकी रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ाने में मदद करते हैं। अब छह महीने के शिशुओं के लिए मांसाहारी खाना बनाने के तरीकों का यह ट्यूटोरियल यहीं समाप्त होता है। IIT Bombay से मैं बेला टोनी आपसे विदा लेती हूँ। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद। 6 से 24 महीने के शिशुओं के लिए पौष्टिक पाउडर बनाने के तरीकों के स्पोकन ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। इस ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे कई पौष्टिक पाउडर बनाने के तरीके, जैसे कि अमाइलेज पाउडर, सिर्फ बीजों का पाउडर, दाने और बीजों का पाउडर, फलियों का पाउडर, कड़ी पत्तों का पाउडर और सहजन के पत्तों का पाउडर। इन सभी पौष्टिक पाउडरों को घर पर आसानी से बनाया जा सकता है। इन पाउडरों के पोषक तत्वों से शिशु के वृद्धि और विकास में मदद मिलती है। ऐसा सुझाया जाता है कि ये पाउडर शिशु के छह महीने पूरे होने पर उसे दिए जाएं। जब भी शिशु को नया पाउडर दें तो उसे शिशु के खाने में तीन से चार दिन तक मिलाएं। तीन से चार दिनों के बाद शिशु के खाने में नया पाउडर मिलाएं। दो अलग-अलग पाउडर खाने में मिला सकते हैं, पर पहले सिर्फ एक ही को मिलाकर जांचना चाहिए। इनसे शिशु के चेहरे या शरीर पर सूजन नहीं होनी चाहिए। जब भी शिशु को ऐसा पाउडर दें जिसमें एलर्जी करने वाले खाने की चीजें जैसे दाने हों, तो शुरुआत में चम्मच की नोक से थोड़ा-थोड़ा दें। 10 मिनट तक रुकें, फिर दोबारा शिशु को दें। शिशु के खाने में नमक न डालें जब तक वो एक साल की ना हो, और चीनी और गुड़ भी ना दें जब तक वो दो साल की ना हो। आइए घर पर ही पौष्टिक पाउडर बनाने के तरीके सीखें। पर यह ध्यान रहे कि इस ट्यूटोरियल में बताए जाने वाले सभी पाउडरों को इन तरीकों से बनाया गया है: भिगोना, भूनना, अंकुरन और पकाना। एक या कई तरीकों को जोड़कर खाना बना सकते हैं, जैसे कि सूखा भूनना, भाप लगवाना और उबालना। इन सभी तरीकों से खाने में मौजूद फाइटेट और ऑक्सलेट कम होते हैं। ये दोनों ही शरीर को खानों में मौजूद खनिज पदार्थ सोखने नहीं देते और इनके कम होते ही शरीर ज्यादा पोषक तत्वों को सोखता है। आइए सबसे पहले देखते हैं अमाइलेज पाउडर बनाने का तरीका, पर उससे पहले जानेंगे इसके फायदे। अमाइलेज एक ऐसा एंजाइम या रसायन है जो खाने को पचाने के लिए चाहिए होता है। ये शिशु के शरीर में कम मात्रा में बनता है।
इस पाउडर को खाने में मिलाने से शिशु को ज्यादा अमाइलेज मिलता है, पोषक तत्व बढ़ते हैं और शरीर की इन तत्वों को सोखने की क्षमता भी बढ़ती है। इसीलिए अमाइलेज से भरपूर आटा या फिर पाउडर शिशु को दें। अब अमाइलेज पाउडर बनाना सीखेंगे। इसे बनाने के लिए जो सामग्री चाहिए वे हैं आधा कप गेहूं, आधा कप हरी मूंग और आधा कप रागी। पहले हर सामग्री को पानी में अलग-अलग 10 घंटों के लिए भिगो लें। भिगोने से सामग्री में नमी की मात्रा बढ़ेगी। 10 घंटों के बाद सामग्री को निकालें और छलनी में रखें ताकि सारा पानी निकल जाए। फिर एक-एक करके हर सामग्री को साफ सूखे सूती कपड़े में बांध कर रखें जब तक वे अंकुरित ना हों। इस प्रक्रिया को अंकुरण कहते हैं। ध्यान दें कि कुछ सामग्री को ज्यादा वक्त लगेगा अंकुरित होने में और कुछ को कम। जैसे रागी को बाकी सामग्री के मुकाबले ज्यादा वक्त लगेगा। अंकुरण के बाद इनको एक से दो दिन तक धूप में सूखने दें। सुखाने के बाद इन्हें धीमी आंच पर भूनें ताकि ये एकदम सूख जाएं। भूनते हुए लगातार हिलाना याद रखें। अब इन सामग्रियों का बाहरी छिलका निकालने के लिए इन्हें दोनों साफ हथेलियों के बीच रगड़ें। बाहरी छिलका निकालने के बाद सब सामग्री को मिला लें और मिक्सी में डालकर पाउडर बना लें। अमाइलेज पाउडर तैयार है। इसे एक डिब्बे में कस के बंद करके रखें और शिशु का खाना बनाने से पहले इस पाउडर का एक चम्मच इन सभी में मिला सकते हैं। गाढ़ी दाल, सब्जियों की प्यूरी या खिचड़ी। अमाइलेज पाउडर का दलिया भी बना सकते हैं। अमाइलेज पाउडर के एक चम्मच से मिलते हैं 18 कैलोरीज और 0.6 ग्राम प्रोटीन। अमाइलेज पाउडर के खास गुणों की वजह से शिशु को इससे फायदा होता है। ये खाने को कम गाढ़ा बनाता है, इसीलिए ये शिशु के खाने में ज़्यादा डाल सकते हैं और ये खाने के भारीपन को कम करके उसके पोषक तत्वों को भी बढ़ाता है। अगला हम सीखेंगे बीजों के पाउडर को बनाने का तरीका। इस पाउडर में ये सभी भरपूर हैं: जिंक, फाइबर, मैग्नीशियम और कैल्शियम। इन सभी पोषक तत्वों से शिशु की हड्डियों का विकास होता है और शिशु की ताकत भी बढ़ती है। इस पाउडर में खास फैट है जिससे शिशु के बुद्धि का विकास होता है।
इस पाउडर को बनाने के लिए जो तीन अलग-अलग बीज चाहिए वे हैं आधा कप काला तिल, आधा कप अलसी, आधा कप कच्चे कद्दू के बीज। एक एक करके इन तीनों बीजों को धीमी आंच पर चार से पाँच मिनट तक भूनिए। ठंडा होने पर इनका पाउडर बनाइए और डब्बे में कस के बंद करके रखिए। इस पाउडर का एक चम्मच शिशु का खाना पकाने से एकदम पहले डालें। एक चम्मच पाउडर से 30 कैलोरीज और 2.7 ग्राम प्रोटीन मिलेगा। अगला सीखेंगे दाने और बीजों का पाउडर बनाने का तरीका। इस पाउडर में ये सभी भरपूर हैं, जिंक, मैग्नीशियम और आयरन। ये सभी खनिज पदार्थ खून बनाने के लिए जरूरी हैं। और इस पाउडर में ऐसा खास फैट है जिससे शिशु के बुद्धि का विकास होता है। इस पाउडर को बनाने के लिए जो सामग्री चाहिए वे हैं आधा कप मूंगफली, आधा कप घिसा हुआ सूखा खोपरा, आधा कप अलसी और आधा कप काला तिल। एक एक करके सबको धीमी आंच पर चार से पाँच मिनट तक भूनें। ठंडा होने पर मिक्सी या सिलबट्टे पर डालकर पाउडर बना लें। फिर एक डब्बे में कस के बंद करके रखें। शिशु का खाना बनाने से एकदम पहले एक चम्मच पाउडर डालें। इससे 28 कैलोरीज और 0.9 ग्राम प्रोटीन मिलेगा। अब हम फलियों का पाउडर बनाना सीखेंगे। इस पाउडर में ये सभी भरपूर हैं, पोटेशियम, प्रोटीन, फोलेट, मैग्नीशियम वगैरह। इन पोषक तत्वों से शिशु की हड्डियों का विकास होता है और शिशु की ताकत भी बढ़ती है। ये सभी खून बनाने के लिए भी जरूरी हैं। फलियों के पाउडर को बनाने के लिए चाहिए आधा कप हरी मूंग दाल, आधा कप सूखा मटर, आधा कप सफेद चने और आधा कप मोठ। पहले हर सामग्री को पानी में अलग-अलग 10 घंटों के लिए भिगोएं। भिगोने से सामग्री में नमी की मात्रा बढ़ेगी। 10 घंटों के बाद सभी को निकाल दें और छलनी में रखें ताकि सारा पानी निकल जाए। फिर एक-एक करके सामग्री को साफ सूखे सूती कपड़े में बांध कर रखें जब तक वे अंकुरित ना हों। इस प्रक्रिया को अंकुरण कहते हैं। जैसे कि पहले बताया है कि हर सामग्री को अंकुरित होने में अलग-अलग समय लगता है। अंकुरित होने के बाद इन्हें एक से दो दिन तक धूप में रखें, फिर धीमी आंच पर भूनें ताकि ये बिल्कुल सूख जाएं।
भूनते हुए लगातार हिलाना याद रखिए, इससे कुछ भी नहीं जलेगा। भूनने के बाद इनका बाहरी छिलका निकालने के लिए इन्हें दोनों साफ हथेलियों के बीच रगड़ें। अब सभी फलियों को मिलाएँ और पाउडर बनाएँ। इसे एक डब्बे में बंद करके रखें। शिशु का खाना बनाने से एकदम पहले इस पाउडर के दो चम्मच मिलाएँ। दो चम्मच पाउडर से मिलेगा 33 कैलोरीज और 1.8 ग्राम प्रोटीन। अगला सीखेंगे कड़ी पत्ते का पाउडर। कड़ी पत्ते में भरपूर होता है फाइबर, आयरन, कैल्शियम और विटामिन सी। ये सभी पोषक तत्व शिशु के हाजमे और दांतों के विकास के लिए जरूरी हैं। इनसे रोग प्रतिरोधक शक्ति भी बढ़ती है। ये पाउडर बनाने के लिए चाहिए कड़ी पत्ते। पहले साफ पानी में पत्तों को धो लें, फिर छांव में सुखाएँ और पाउडर बनाएँ। फिर डब्बे में कस के बंद करके रखें। शिशु का खाना पकाने से एकदम पहले इस पाउडर का एक चौथाई चम्मच मिलाएँ। इससे 9 मिलीग्राम कैल्शियम मिलेगा। अगला सीखेंगे सहजन के पत्तों का पाउडर। इस पाउडर में भरपूर हैं calcium, iron, vitamin C, vitamin A, protein और सल्फर। ये सभी पोषक तत्व मसूड़ों के विकास और तंदुरुस्त आंखों के लिए जरूरी हैं और ये इन्फेक्शन से लड़कर शिशु की ताकत भी बढ़ाते हैं। इस पाउडर को बनाने के लिए चाहिए सहजन के पत्ते। पहले सहजन के पत्ते अच्छे से साफ पानी में धोएँ, फिर इन्हें छांव में सुखाएँ और पाउडर बनाएँ। फिर इसे एक डिब्बे में कस के बंद करके रखें। शिशु का खाना पकाने से एकदम पहले इस पाउडर का एक चौथाई चम्मच मिलाएँ। इससे 5 मिलीग्राम कैल्शियम मिलेगा। इसके अलावा याद रखें कि कड़ी पत्तों और सहजन के पत्तों का पाउडर कैल्शियम से भरपूर खाने के साथ ही देना चाहिए, जैसे कि भुने हुए तिल, अंकुरित सफेद चने, अंकुरित काले चने वगैरह। जैसे ही शिशु 9 महीने पूरे करता है तब ये पाउडर दही के साथ दे सकते हैं। आपके इलाके में मौसम के हिसाब से मिलने वाले दाने, बीज और फलियों से ये सभी पाउडर बनाएं। याद से शिशु के खाने में इन्हें मिलाएं, पर हर पाउडर को खाना पकाने से एकदम पहले ही मिलाएं ताकि खाने के साथ पाउडर भी पक जाए। अब ये ट्यूटोरियल यहीं समाप्त होता है। IIT Bombay से मैं बेला टोनी आपसे विदा लेती हूँ। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद।